क्या आप जानते हैं पुराने जमाने में गणपति की मूर्ति लाल रंग की क्यों हुआ करती थी? आज भी कई घरों में लाल रंग की गणपति की मूर्ति को गणेश चतुर्थी के दिन स्थापन किया जाता है। मेरे गांव का पुश्तैनी घर जो गोवा में है, लगभग 200-300 साल से कई पीढ़ी दर पीढ़ी लाल रंग की गणपति की मूर्ति गणेश चतुर्थी के दिन स्थापन करते हैं। कारण पूछने पर कई लोगों को इसका सही सटीक कारण पता नहीं, क्योंकि इसका सही कारण शायद आगे की पीढ़ी को बताया ही नहीं गया या उनको इसमें रुचि भी नहीं थी। आजकल हम कई खूबसूरत रंगों की गणेश की मूर्तियां देखते हैं और घर भी लेके आते हैं। क्या हम हमारी संस्कृति भूलते जा रहे हैं? तो मैं हूं Ajit Bhobe, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो सुनते हैं कि पुराने जमाने में गणपति की मूर्ति लाल रंग की क्यों हुआ करती थी। पांच देवता शिव, विष्णु, शक्ति, सूर्य और गणेश, इन पांचों देवताओं को पत्थर के स्वरूप में हमारे संस्कृति में पूजा जाता है। महादेव को शिवलिंग के पत्थर में, विष्णु जी को शालिग्राम के पत्थर में, शक्ति को मेटालिक स्टोन, सूर्य को क्रिस्टल और गणेश को रेड स्टोन यानी लाल पत्थर के रूप में पूजा जाता है। आपको तो मालूम होगा कि मान्यता है कि गणेश जी को लाल रंग पसंद है, उन्हें लाल फूल चढ़ाया जाता है। आरती में भी हम सिंदूर लाल चढ़ायो की आरती गाते हैं। गणेश चतुर्थी के दिन लोग लाल मिट्टी से बनी मूर्तियां या लाल रंग की गणेश मूर्तियां लाते थे। कई लोग तो रेड सरपेंटाइन पत्थर का उपयोग गणेश की मूर्तियां बनाने के लिए भी करते हैं। लाल सरपेंटाइन स्टोन को हिंदी में जहर मोहरा या सर्पिल कहा जाता है, अंग्रेजी में इसे सरपेंटाइन कहा जाता है। यह एक शक्तिशाली पत्थर है जिसमें सांप के जहर के प्रभाव को खत्म करने की शक्ति होती है। इसे कुंडलिनी जागरण का रत्न भी कहा जाता है। अब ये लाल रंग ही क्यों? हमारे शरीर में सात चक्र है: मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्ध, आज्ञा और सहस्रा। और हर चक्र को सात रंगों से दर्शाया गया है। इन चक्रों में मूलाधार चक्र को लाल रंग से दर्शाया जाता है, क्योंकि इस मूलाधार चक्र की देवता गणेश जी है। मूलाधार चक्र हमारे शरीर के निचले हिस्से में होता है, जहां हमारी रीढ़ की हड्डी खत्म होती है और गुप्तांगों के पास ये मूलाधार चक्र होता है।
मूलाधार चक्र में कुंडलिनी सर्प के आकार में निवास करती है। जब ये जागरूक होती है तो सात चक्रों को सक्रिय करती है और ब्रह्मांड के ज्ञान के दरवाजे खोल देती है। इस ब्रह्मांड ज्ञान के प्रति अपना भाव प्रकट करने के लिए हम गणेश जी की लाल मूर्ति को स्थापित करते हैं। आज भी कई गांव में गणेश चतुर्थी के दिन लाल रंग की गणेश जी की मूर्ति स्थापित की जाती है। जब आप गणेश जी के सामने खड़े होते हो तो आप अपनी आंखें बंद करके मूलाधार चक्र के लाल प्रकाश की ऊर्जा को महसूस करें और उससे प्रार्थना करें, हे गणेश, मेरे जीवन को सजीव और समृद्ध करने में मेरी सहायता करें। मुझे अज्ञान के अंधकार से निकालकर ज्ञान के प्रकाश में ले जाए। मेरा जीवन उत्तम और सर्वोत्तम बनाए। मेरा इस मानव जन्म को सार्थक बनाए। तो दोस्तों, क्या ये जानकारी आपको पसंद आई? अगर आपके पास कुछ और जानकारी हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। वीडियो को दोस्तों में शेयर करिए, लाइक करिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना भूलेगा नहीं। ऐसी ही दिलचस्प कहानियां मैं आपके लिए लेके आऊंगा। तब तक के लिए Ajit Bhobe का नमस्कार।